अद्येजी बेठे वे इन से वारता हुई थी फिलाहल आई फिर से मुखमंत्र जी के वजी जिसे वारता हुई थी उसमें भी चार पांच दिन का समय दिया था कि आपके सारी मांगे स्विकार की जाती है और जल्दी आपके बीच में सच्छा मरिकारी को आदेश लेकर के बेजा जाएगा दरना इस तरपर और दरने को समध करा जाएगा उसके पांच दिन के बाद पांच दिन हमने समय और दिया तब तक कोई नहीं आया फिर को नहीं वारता हुई फिर पांच दिन का समय मांगा फिर पांच दिन का हमने समय दिया पांच दिन के बाद फिर दो दिन इस्टरा हो गए तीन दिन हो गए अभी तक कोई सच्छा मादिकारी हमारे सासना देश लेकर के नहीं आएं इन सतर दिनों में कल भी हमने एक साथी को अपने खोया है हाट्रेक से मिलती हुई हमारे अधिकारियों के प्रतालना की वज़े से हुई है टॉर्चर किया जाता है उनको मान सिक डिप्रेशन में आते हैं जिसके वो जैसे हाट्ट के सिकार हो रहा है हम इस तरह के से अपने करमचारी साथियों को मौत का बरदास नहीं कर पाएंगे और कस्मिक निदान हो राज इस प्रकार से यह अन्दोलन आओजरांटेशी से बढ़ने वाला है बिल्कुल बिल्कुल अभी हमारे करमचारी जो डूटी खतम होई है अब उलोग खाना खाये करके असारे करमचारी हमारे तीन-rãoद आजार करमचारी यही आ रहा है पूरी रात यहीं बैटाएंगे जब तक हमारे सासना देश में आ जाते हैं निरंतर संगस अब 24 आवर्स जारी रहाएगा आज कितने दिन हो गया आप लोगों को यहां पर आंदोलन करते हुए आज सेवेंटी फाइवन डेज सेवेंटी वन डेज हो रहा है और अभी तक हमार लोगों की न्यूपती हुई थी अपने अधिकारों के लिए लड़ने के लिए आप 12 वर्सों से शेवा कर रहा है इस मारक कर्मी सब लोगों ने यहां पर ट्रैक बगला ले रखके हैं आज लोगों का कहना है कि अथारा सो उपर भरती हुई थी तेरा का तेरा सो ही ग्रेट पर आज भी हम लोग पा रहे हैं तेरा साल नौकरी का हो गया जो पैसे की बढ़ोतरी नहीं की गई सासन सत्ता की बेरुखाई का टोटल नतीज़ा है कि सासन सत्ता के द्वारा अधिकारियों से हम लोगों का सोशन करवाया जाता है जिसके चलते हम लोग 70 दिनों से धरने पे हैं हमारे साथ करमचारी जेत हो चुकी है उनको कोई कल भी जेत हुई है जो की बहुत ही मिन्दनी भी सह है मरता का स्रित हमारी बोल्ट बैटकों में पास हो चुका है पुन्रचित बेतनमान और सेवेक बेकमीशन हमें प्राप्त हो चुका है बजग मिला है मारे पास लेकिन सरकार केवल खर्च करने का आदेश नहीं दे रही है जिस कारण अधिकारी उसका लाब बराबर उठा रहे हैं हम लोगों की तरफ जो ये उदासीन रवया है उत्तरप्रदेश सासन का ये महेंगा ना पड़े इस इलक्सन में क्यूंकि दिक्कतें पैदा होंगी सुनने में यह भी आता है कि जलित इस महारकों जलित जो महापुरुस है जिनकी देख रहे हैं कि इस कारण जो है हम लोगों का उत्था नहीं और आए न गौर्मेंट द्यान दे रहे हैं और जब कि गौर्मेंट को संग्यानी दोना चाहिए कि उत्तर प्रदेश की जो सासन सत्ता में आप बैठे हुए हैं वो भी इन दलितों के ही ओट से बैठे हुए हैं अगर हम लोगों के साथ बेदबाव पोड़ रवया अपनाते हैं तो महोदय सासन सत्ता छोड़ दीजिए क्योंकि जलितों का होट पाके ही आप बहुत बड़ा रोप लगा रहे हैं जबकि जो है बीजेपी सरकार का कहना है सबका साथ सबका विकास इसको लेकर करके जो है सरकार काम कर रही ह प्रियास कर रहे हैं बहुत सारे लोग होते हैं को आई जरा जोस में बोल नहीं है बहुत सारे लोग होते हैं इसे बात करते हैं इस चीनदाबात जिंदाबात आई थोड़ा एक मिड़ाबस बात करते हैं कि इस सामने साज़ाव तो अभी देख रहिए यह जो है एक इस फोड़ा बात करते हैं नेक यह बताईए वीजेपी सरकार में उनका अएक स्लोगन है सबगा सास विश्वास सबका विकास आपके कघ्टा आचार दिन बीजाने के बाद में, आपका कього सर्थ करते हैं ढ़ाया जा रहा है और भाई सार्थ, आइए बाई साथ बीजेपी का नारा है सबका साथ सबका विकाथ सबका विश्वाथ